Hello and welcome to another new episode and बहुत से स्टूडेंट बार बार पूछ रहे थे कि M.COM का जो है टाइम टेबल कब रिलीज़ होगा M.COM part two time table कब रिलीज़ होगा तो आपका वेट इंतज़ार ख़त्म हो चुका है। Mumbai University ने अपने वेबसाइट पे officially M.COM part two yearly IDOL student के लिए टाइम टेबल जो है वो रिलीज़ कर दिया है और साथ में कुछ इंस्ट्रक्शंस भी बताए हैं। तो सबसे पहले मैं आपको टाइम टेबल बता देता हूँ और उसके बाद वाले में वीडियो में एक और वीडियो बना के अपलोड करूँगा जिसमें मैं आपको इंस्ट्रक्शंस के बारे में समझाऊँगा। अब एग्ज़ाम जो है वो स्टार्ट होने वाला है नवंबर सिक्स 2020 से, मतलब 6 नवंबर से आपका जो है एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहा है 6, 7, 8, 9। ये आपको यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पे मिल जाएगा। कहाँ पर मिलेगा घबराने की ज़रूरत नहीं है, जहाँ पर आपको मिलेगा उस जगह का लिंक मैं आपको वीडियो में, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब 6 तारीख को जो है वो दो पेपर रखा है, पहला है business management paper three organisational behaviour, और 6 तारीख को एक और पेपर है accountancy paper three advance financial management. दोनों पेपर का टाइमिंग अलग है। ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर जो है वो सुबह 9 बजे से 1 बजे के बीच में आपको जो भी टाइम प्रेफरेबल लगता है आप उस स्लॉट में 1 घंटे का पेपर दे सकते हो। 50 मार्क्स का ही पेपर है, एमसीक्यू फॉर्मेट ही है। अभी तक फिक्स नहीं हुआ है कि किसके जरिए एग्जाम कंडक्ट होगा, लेकिन 9 से 1 बजे के बीच में 1 घंटे के स्लॉट में आपको पेपर देना है। Accountancy paper three advance financial management जो है वो 6 तारीख को 2 से 6 बजे के बीच में पेपर है। 7 तारीख का जो पेपर है सेम टाइम है 9 से 1, 9 से 1 में जो पेपर है वो है इंटरनेशनल मार्केटिंग, और 2 से 6 में जो पेपर है वो है एडवांस ऑडिटिंग। संडे को, संडे को भी पेपर रखा है, दैट इज 8 नवंबर, 9 से 1 बजे के बीच में एंटरप्रेन्योरशिप मैनेजमेंट, और 2 से 6 के बीच में रखा है डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट टैक्स का पेपर। मंडे 9 तारीख को 2 से 6 के बीच में, अ, अभी जो मंडे को पेपर है, मंडे का जो है वो एक ही पेपर है 2 से 6 का, रिसर्च एंड मेथडोलॉजी। ये 18 तारीख का न्यूज़ है, 18 तारीख का अपडेट है। मेरे चैनल में सबसे पहले मैं दे रहा हूँ। जैसे ही और कोई अपडेट आएगा मैं फटाक से मेरे चैनल पे डालूंगा। आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, तो आपको लेटेस्ट अपडेट तुरंत मिल जाएगा। जैसे ही यूनिवर्सिटी साइट पे कुछ नया अपडेट आता है तुरंत आपको इस वीडियो के जरिए मिल जाएगा। इसके बाद मैं नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ डिटेल में कि एग्जाम कैसे कंडक्ट किया जाएगा। That's it for today, will meet in next episode.